हेलो गाईज, वेलकम टू माई चैनल, कैसे आप सब लोग क्या हाल चालें आप सब लोगों के, I hope आप सब लोग बहुत अच्छे और बहुत प्यारी होगे गाईज आज मैं आप लोगों के साथ जो वीडियो शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो जो है, वो है मेरा टो हेयर पे, तो आज मैं अपना टो हेयर रिमूव करने जारी थी, तो मैंने सुचा कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ, कि मैं अपने टो हेयर किस तरीके से रिमूव कर मैं यूज़ करती हूं इस पर Thread तो मैं इसमें सेल्फ थ्रेडिंग करती हूं मुझे जब भी जरुवत होती है तो मैं अपनी यह ज out देख रहीं टो की Threading कर लेती हूं तो आज मुझे करनी थी अपनी टो की तो इस पे जो हेयर है आप देख लो जो मेरे टोपे हेयर आए हैं इनके थ्रेडिंग मैं करने जा रही थी तो मैंने सोचा आप लोगों से यह वीडियो भी शेयर करूँ तो गैसी देख लीज़ी अगर आपको शो हो रहे हों गैस तो यह बहुत है है मट बहुत ही छोटे-छो तो यह है वो फैकित हो जिसके लिए जिससे हम लोग ऐब्रोज बनाते सैंट यह बनमाते सैंट थेदिक जो रहत आपनती है तो मैं था ऐब्रोज है टो टो मैं झीचरत मैं एक जरूब जाने घृरेहर ब्तों मैं टोmmn अगर आपको धागा जो है थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम होती है इस तरीके से तो मैं क्या करते हूं इसको जो है रोज वाटर में थोड़ा सा डूप कर लेती हूं और यह थोड़ा सा स्मूध और नॉर्मल हो जाते हैं जिससे कि आपको पेंफुल नहीं होता है और आपको तो यहां यहां पर लगाना होता है तो इसके लिए हमको लगपक अपनी कोहनी ठेल ने करी हम साविता और जोज की यहां पर कर देनी होती है जो इसका यहां पर आपको यह धालगा बिली है तो गैज यह देखिये इस तरीके से मैंने इस प्रफ गांट लगा दी है और अब ये इस तरीके से देखिए आपको दिख रहा होगा और बस इसको क्रॉस करते जाना है लगवाग आपको rouge हो दस बारे इसको क्रोडिक इस करना है इस तरीके से और सोरी मेरे लिए तो इसी है क्योंकि मैं बहुत अच्छी तरीके से इसी तरह यूज करते हूं तो मुझे बहुत easy लगता है तो यह देख लिजिए यह मेरे टोके है अब को अगर हो रहे हो तो आपको आपकी जो हैर की ग्रोथ है उसके opposite आपको thread यूज करना है तो यह देख के यह मेरे thread मैंने रखा और इसको इस तर है कर दिया तो इस तरीके से चो है यह देख लेजे, बहुत एजी और बहुत जल्दी, यह जो मेरे देखिए हैर है, तुरंट रिमूव हो जाते हैं, और पेंट भी नहीं होता है, तो यह देखिए, मेरे टो के हैर जो है, और रिमूव हो चुके हैं, और यह मेरे जो फिंगर में है, यह भी मैं देखिए, इसी तरहे रिमूव करूँगी, इस तरहे से मैं रिमूव करूँगी इनको, तो यह देखिए, तो इस तरहे से मैं रिमूव करती हूँ, और मुझे बहुत इजी हो जाता है, इस देखिए, बिल्कुल भी मेरे जो टो है, उस पे आप देखिए, बिल्कुल अच्छे से रिमूव हो गए हैं, जो यह हैर थी इस पे, और इस पे भी जो थोड़े से थे वो मैं आपी पहले कर चुकी थी, बटा भी मुझे अगर इसमें लगेगा तो मैं इस पे फिर कर लोगी, इस तरीके से, बहुत जादा छोटे बाल जो हैं, वो थ्रेड में नहीं आएंगे, तो मैं छोड़ दूँगी इसको, और फिर मैं उसे नेक्स टाइम करूँगी, जब थोड़ा ग्रो कर जाएंगे, तो इस तरी में रिमूव करती हूँ, यह देख लीजिए, यहां पे भी देख रहा है, मुझे यह, यह देख रहे हो, यह आपको देख रहा हो, तो इसको मुझे क्लीन करना है, तो यह देख लीजिए, यह मैंने रिमूव करें है, अपने टो हेर, और इसे तरीके से मैं रिमूव करती हूं अपने टो हेर और इसमें मैं थोड़ा से लगा लगा लेती हूँ मोस्च राईसर, तो यह थोड़ा सा मॉस्टिराइजर मैंने ले लिया है और बस अब मैं इसको थोड़ा-थोड़ा सा इस तरीके से लगा लूँए बस और यह बहुत एजी तरीके से मैं थ्रेडिंग कर लेती हूं जैसे मैंने आपको दिखाया है तो मैंने सुचा है जब मैं करने जा रहे थी आज यह थ्रेडिंग तो आप लोगों से मैंने सुचा शेयर करूँ अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो गैस और अगर थोड़ा भी हैल्फुल लगा हो तो प्लीज शेयर जरू इस वीडियो को तो यह देखिए आपको अच्छे से दिखा दूँ तो यह था मेरा आज का वीडियो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक किजिएगा यह था मेरा आज का वीडियो और अब में मिलती हूँ आप लोगों से अपने अगले नेक स्टूडियो में तब तक के लिए आप अपना भी क्याल रखिएगा और हमारा भी क्याल रखिएगा तो बाबाई